नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। जैसा कि आपको पता है कि हम लोग बिहार स्पेशल पढ़ रहे हैं, जिसके अंतर्गत हम लोग बिहार का प्राचीन इतिहास पढ़ रहे थे और प्राचीन इतिहास में मगध का उदय पढ़ रहे थे। हम लोग नंदवंश समाप्त कर चुके थे। नंदवंश का जो अंतिम शासक था घनानंद। हम लोग ने पढ़ा था कि घनानंद को जो है चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य ने मिलकर पराजित किया। उसके बाद मौर्य वंश का स्थापना की। तो चलिए पढ़ते हैं मौर्य वंश। मौर्य वंश का जो महत्वपूर्ण तथ्य है वो देख लेते हैं। इनका राज्य चिन्ह जो है वो मयूर था। मयूर मानी जो मोर होता है, ठीक है। इनका काल समय जो था वो तीन सौ बाईस ईसा पूर्व से एक सौ सतासी ईसा पूर्व तक, लगभग डेढ़ सौ सालों तक मौर्य वंश का शासन चला, ठीक है। इसके जो संस्थापक थे चंद्रगुप्त मौर्य थे। अंतिम शासक जो है वो बृहद्रथ थे, ठीक है। जिनकी राजधानी थी वो पाटलिपुत्र थी। क्या थी? पाटलिपुत्र। तो चलिए आगे देखते हैं। तो हम लोग पढ़ते हैं चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में, ठीक है। देखते हैं चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में। इनका जो शासनकाल था वो तीन सौ बाईस ईसा पूर्व से दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व तक। दो सौ अट्ठानवे में ये जो है भद्रबाहु के साथ में जो है श्रवणबेलगोला चले गए थे। वहाँ संलेखना द्वारा जो है मृत्यु को प्राप्त हुए थे। संलेखना में क्या होता है, इंसान खाना पीना छोड़ देता है, तब जाके इसकी मृत्यु होती है, ठीक है। चलो देख लेते हैं आगे। तो देखते हैं इनके जो मंत्री थे वो चाणक्य थे। इनकी जो पत्नी थी वो हेलना थी, ठीक है। हेलना के बारे में पता है कि जो सेलुकस थे उनकी जो बेटी थी वो हेलना थी। सेलुकस जब इनसे पराजित हो गए थे चंद्रगुप्त मौर्य से, तब उन्होंने अपनी बेटी का शादी जो है चंद्रगुप्त मौर्य से कर दिया था। दुर्धरा थी और नंदिनी थी। इन्हीं दुर्धरा और चंद्रगुप्त मौर्य से मिल करके जो है आगे बिंदुसार जो अगला शासक बनता उनका जन्म हुआ था, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं। इनकी जो राजधानी थी वो पाटलिपुत्र थी, ठीक है। इनका अन्य नाम वो सेंड्रोकोट्स, एंड्रोकोट्स और एंड्रोकोप्ट्स, ठीक है। ये तीन नाम इनका जो है अन्य नाम था। आगे करा सर्वप्रथम विलियम जोन्स द्वारा सेंड्रोकोट्स के रूप में पहचाना गया और समय कब था? सत्रह सौ तिरानवे ईसा पूर्व में, सॉरी सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में, एडी में, ठीक है। तो आगे देखते हैं। एक हमारे इतिहासकार हैं जिनका नाम है आर के मुखर्जी। इनके द्वारा कहा जाता है कि यह भारत के मुक्तिदाता थे। कौन? चंद्रगुप्त मौर्य। और कह रहा है बृहद भारत पर शासन करने वाला प्रथम सम्राट था चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है। इनका मृत्यु श्रवणबेलगोला, ठीक है, कैसे? संलेखना द्वारा, ठीक है। आगे देखते हैं।
चंद्र चंद्रगुप्त की दक्षिण विजय के विवरण देने वाले जो संगम ग्रंथ है, संगम मतलब जो दक्षिण भारत के ग्रंथ है, वो है आ नानुरु और पुरनानुरु, ठीक है, ये दो ग्रंथ हैं जो इनके दक्षिण विजय के बारे में बताते हैं। जस्टिन के अनुसार, जस्टिन एक जो है विदेशी जो है इतिहासकार हैं, उनके अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य की जो सेना थी वो डाकुओं का एक गिरोह था, ठीक है, इनके अनुसार। आगे देखते हैं, एक इतिहासकार है प्लूटार्क, ठीक है, इनका कहना है कि गुप्त चंद्रगुप्त ने छः लाख की सेना लेकर संपूर्ण भारत को रौंद डाला था, ठीक है। ये कौन कहते हैं? प्लूटार्क, प्लूटार्क कहते हैं, ठीक है। तो आगे हम लोग पढ़ते हैं चंद्रगुप्त के बारे में। कह रहा है चंद्रगुप्त और सेल्यूकस का युद्ध जब हुआ था वो कब हुआ था? 305 ईसा पूर्व में, ठीक है, 305 जो है बीसी में, 305 बीसी, ठीक है। आगे देखते हैं कहाँ पे हुआ था? सिंधु नदी के किनारे हुआ था। परिणाम क्या हुआ था? चंद्रगुप्त जो है वो जीत गए थे युद्ध को। आगे कह रहा है सेल्यूकस की सेल्यूकस की जो पुत्री थी हेलेना, उनसे चंद्रगुप्त का शादी हुआ, विवाह हुआ, ठीक है। कह रहा है सेल्यूकस का राजदूत जो था मेघ-, मेगस्थनीज जो है वो भारत आया और चंद्रगुप्त के दरबार में रहता था ये आके, ठीक है, सेवा के लिए भेजे थे एक तरह से कह सकते हैं। कह रहा चंद्र, चंद्रगुप्त द्वारा सेल्यूकस से प्राप्त जो क्षेत्र थे वो कौन कौन से क्षेत्र थे देख लेते हैं, ठीक है। तो थे एरिया पहला था जो आ-, आज का हेरात है उसको हम लोग पूर्व में एरिया कहते थे, जो हम कह सकते एंशियंट टाइम में, ठीक है। आराकोसिया जो था वो आज का कंधार जो है उस समय का आराकोसिया कहलाया था। जेड्रोसिया जो था, ठीक है, वो आज का मकरान जो है वो जेड्रोसिया था। अब पेरोपेनी, पेरोपेनिसदाई, ठीक है, ये आज का जो काबुल है वो वाला क्षेत्र जो है पेरोपेनिसदाई था, ठीक है। आगे देखते हैं, अब हम लोग पढ़ते हैं बिंदुसार के बारे में, ठीक है। बिंदुसार का इतिहास पढ़ते हैं। दो सौ अट्ठानवे ईस्वी से दो सौ तिहत्तर ईस्वी तक जो है इनका राज था। इनके पिता थे चंद्रगुप्त मौर्य, माता थी दुर्धरा, हमने बताया। इनकी पत्नी जो थी वो धम्बा और सुभद्रांगी, ये दो इनकी पत्नी थी। इन्हीं सुभद्रांगी से जो है किसका जन्म हुआ था? अशोक का। अशोक का जन्म इन्हीं पत्नी के द्वारा हुआ था। इनके जो है बिंदुसार के इन्हीं पत्नी के द्वारा अशोक का जन्म हुआ था, ठीक है। आगे देखते हैं, कह रहा सिजेरियन तकनीक से जन्म लेने वाला प्रथम शासक था। आगे देखते हैं, इनके जो मंत्री थे उस शुरुआत में जो है चाणक्य थे, फिर चाणक्य के देहांत हो जाने के बाद में बाद में जो है वो खल्लाटक बने थे। आगे देखते हैं बिंदुसार के जो अन्य नाम थे उसको देख लेते हैं। पुराणों के अनुसार इनका नाम था भद्रसार और वारीसार। जैन ग्रंथ के अनुसार जो है इनका नाम था सिंहसेन, ठीक है। आगे देखते हैं यूनानी ग्रंथ के अनुसार जो है इनका नाम था अली ट्रोकेडस या स्ट्रेबो, ठीक है, या अमित्रोकेडस एथेनियस जिसको बोलते हैं, अमित्रोकेडस को एथोनियस बोलते हैं, ठीक है, एथेनियस। चीनी ग्रंथ के अनुसार जो फा युन चू लिंग के द्वारा जो लिखा गया था उसमें इनको बिंदुपाल कहा गया। और संस्कृत ग्रंथ के अनुसार जो है अमित्रघात या अमित्रखाद, दोनों एक ही नाम है, ठीक है, ये इनके जो है अन्य नाम थे। आगे देखते हैं, अब आता है समय अशोक का, ठीक है। अशोक का समय जो आता है वो दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व से दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व तक, ठीक है। इनके जो पिता थे वो बिंदुसार थे, माता सुभाद्रांगी, ठीक है, हम लोग ऊपर देख लिए हैं। इनके माता का जो अन्य नाम था वो धम्मा था और पासदिका या जनपद कल्याणी, ये अन्य नाम था इनके माता का। आगे देखते हैं, इनकी जो पत्नी थी वो देवी थी, ठीक है, कौन थी? देवी। देवी इनको महादेवी भी कहते हैं, ठीक है। ये उज्जैन की राजकुमारी थी और इन्हीं से जो जन्म हुआ था, ठीक है, इन्हीं से जन्म हुआ था किसका? महेंद्र का। ये महेंद्र है, ठीक है। और आगे हम लोग पढ़ेंगे ये जो इनका संघमित्रा है, ठीक है, संघमित्रा इनकी पुत्री और महेंद्र पुत्र, इनका जन्म हुआ था जो है महादेवी से, जो कहाँ की राजकुमारी थी? उज्जैन की, ठीक है। यही दोनों लोग जो है श्रीलंका में बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए जो है कौन भेजा था? अशोक ने भेजा था। अपने एक पुत्र और पुत्री को जो है श्रीलंका भेजे थे उसका क्या नाम, बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए, ठीक है। आगे देखते हैं, ये जो का, कारुवाकी थी ये कहाँ की थी? कारुवाकी जो इनकी पत्नी थी ये जो है कलिंग, जब ये कलिंग विजय किए थे, कलिंग माने उड़ीसा आज का जो है, उड़ीसा की राजकुमारी थी कारुवाकी, ठीक है, या कौरवाकी इनको कहते हैं या कारुवाकी कहते हैं। इनके पुत्र थे कुणाल, ठीक है। ये कहाँ की थी राजकुमारी? ये थी कलिंग की राजकुमारी। जब ये कलिंग विजय किए थे अशोक, तब कारुवाकी से शादी किए, विवाह किए। विवाह के द्वारा जब जो बच्चा उत्पन्न हुआ वो था कुणाल। कुणाल जो है जो ये क्या नाम है, ये क्या मौर्य वंश का जो अंतिम मतलब अगला शासक बनता है अशोक के बाद में, वो कुणाल ही बनता है। फिर इस कुणाल के बाद में इनका ही पुत्र था दशरथ, ठीक है। दशरथ जो है अशोक का पौत्र कह सकते हो और कुणाल का पुत्र, वो अगला शासक बनता है कुणाल के बाद में, ठीक है।
अब इनकी और पत्नी पत्नी थी जो पद्मावती थी, ठीक है, पद्मावती थी और जो है तिस रक्षिता थी, ये इनकी सब पत्नियां थी, ठीक है। आगे देखते हैं इनकी जो पुत्र थे वो कौन कौन थे? ये जालौक थे, महेंद्र थे, तीवर थे और कुणाल थे। यही कुणाल जो है मौर्य वंश का अगला शासक बनता है। किसके बाद में? अशोक के बाद में। इनकी जो पुत्रियाँ थी संगमित्रा थी और चारुमती थी। इनके जो मंत्री थे वो राधागुप्त थे, ठीक है। आगे देखते हैं अशोक के जो अभिलेख हैं उसके बारे में हम लोग थोड़ा देख लेते हैं। अच्छा, कभी कभी पूछा जाता है कि अशोक के जो है किस अभिलेख में ये पता लगता है, कलिंग विजय के बारे में कौन से अभिलेख में पता लगता है? तो तेरहवां जो अभिलेख है, ठीक है, अशोक का जो तेरहवां अभिलेख है उसमें कलिंग विजय के बारे में पता लगता है। और तेरहवां अभिलेख जब कलिंग विजय किया अशोक ने, उसके बाद से अशोक ने युद्ध लड़ना छोड़ दिया था, ठीक है, वो शांति का रास्ता अपनाया था। आगे देखते हैं जो अशोक के अभिलेख है इसके खोजकर्ता हैं टिफैन टिफैनथलर, ठीक है, टिफैनथलर, कब? सत्रह सौ पचास ईस्वी में, ठीक है, ये खोज किए थे। और सबसे पहले जो पढ़े थे वो जेम्स प्रिंसेप ने पढ़े थे, कब? अट्ठारह सौ सैंतीस ईस्वी में। और वह अभिलेख कौन सा था? दिल्ली टोपरा अभिलेख था, जिसको किसने पढ़ा था? जेम्स प्रिंसेप ने, ठीक है। आगे देखते हैं, करा इनके अभिलेखों के जो लेखक थे उनका नाम था चापड़, चापड़, ठीक है। वो कौन थे? जो अशोक के अभिलेखों के लेखक थे। आगे देखते हैं, करा अशोक के नामों के बारे में जो पता लगता है, कौन कौन से अभिलेख हैं जहाँ से अशोक के नाम के बारे में पता लगता है। तो अशोक का एक नाम था अशोक वर्धन, वो कहाँ से पता लगता है? विष्णु पुराण से। अशोक का एक नाम था बुद्ध शाक्य, ये कहाँ से पता लगता है? मास्की अभिलेख से। मगध धीराज, ये भाब्रू लेख से जो है पता लगता है कि इनका नाम था मगध धीराज, ठीक है। प्रियदर्शी राजा, जो ये बराबर की गुहा, बराबर की जो गुहा लेख है ये कहाँ है? ये गया में पड़ता है, बराबर का, ठीक है, गया में। बराबर की जो गुफा है इसको जो है अशोक ने आ, आ, आजीवक संप्रदाय को दान में दिया था। राजा अशोक ने जो है आजीवक संप्रदाय को जो है वो दान में दिया था बराबर की गुफा। आगे देखते हैं, रानियों अशोक जो है वो कंगन हल्ली अभिलेख में पता लगता है, ठीक है। अच्छा, जो सबसे इम्पोर्टेंट इनका नाम है वो क्या नाम है? देवनाम प्रिय या प्रियदर्शी, ठीक है, देवनाम प्रिय या प्रियदर्शी। ये रुम्मन देई या रुम्मन देई अभिलेख से, ठीक है, और निगलीवा, ये एंड रूपनाथ और गिरनाथ, ये चार अभिलेख से इनका देवनाम प्रिय या प्रियदर्शी नाम पता लगता है इनका, अशोक का। और महाराज कुमार जो है ये पनगोरा रिया, पनगोरा रिया अभिलेख से पता लगता है कि इनका नाम था महाराज कुमार, ठीक है। अशोक, अशोक जो अशोक का जो है अशोक नाम कहाँ से पता लगता है कि इनका नाम अशोक था, वो मास्की अभिलेख, गुर्जरा अभिलेख और नेत्तूर अभिलेख और उडिगोलन अभिलेख से पता लगता है, ठीक है, कि इनका नाम अशोक था। इस राजा का नाम जो है अशोक, अशोक था। यूनानी लेखक जो है इनको राशि लेडस बताते हैं यूनानी लेखक द्वारा। और अरमाइक जो अभिलेख है उनसे इनका आ, मलका पता लगता है, मलका, ठीक है। महासूर और अपराजित जो पता लगता है वो महाभारत से पता लगता है कि इनका नाम महासूर और अपराजित था। आगे देखते हैं, धर्माशोक जो पता लगता है वो कहाँ से पता लगता है? कुमार देवी का सारनाथ अभिलेख। क्या पता लगता है कि इनका नाम धर्माशोक था। आगे देखते हैं, इनके अभिलेखों की जो लिपि थी उसको देख लेते हैं। अच्छा, जो भाषा था वो प्राकृत भाषा था। इनके अभिलेखों की जो भाषा थी वो प्राकृत भाषा थी, ठीक है। जो लिपि थी उसको देख लेते हैं। कह रहे आरमाइक लिपि जो इनकी थी, एक मिनट यहाँ देखते हैं। आरमाइक लिपि जो थी वो लगमान एवं तक्षशिला में जो लिपि पाए गए हैं वो अरमाइक जो है, अरमाइक लिपि से मतलब बने हुए जो लेख हैं वो हैं, अरमाइक लिपि से लिखे गए लेख हैं, ठीक है। खरोष्टी से वो शाहबाजगढ़ी और मानसेहरा, ठीक है, यहाँ के जो लेख पाए गए वो खरोष्टी लिपि में है। और ब्राह्मी लिपि अन्य समस्त स्तंभ या गुहा लेख जो है वो सभी ब्राह्मी लिपि में है। अच्छा, पूछता है कि बिहार में जितने भी अभिलेख इनके पाए गए हैं या गुहा लेख या स्तंभ लेख पाए गए हैं वो सभी ब्राह्मी लिपि में हैं, ठीक है। और द्विभाषी जो सेराकुना अभिलेख है, ठीक है, सेराकुना अभिलेख जहाँ से मिला है वो द्विभाषी अभिलेख में है। कौन कौन से? अरामाइक और ग्रीक भाषा में लिखा गया है, ठीक है। तो आगे देखते हैं, इनके गुहा अभिलेख के बारे में पता लगता है ये बराबर की पहाड़ी में पाया गया। बराबर की पहाड़ी कहाँ है? गया में, ठीक है। खोजकर्ता कौन है? जे एच हैरिंगटन। कब खोजे थे? सत्रह सौ पचासी ईसा ईस्वी में, ठीक है, सत्रह सौ पचासी ईस्वी में जे एच हैरिंगटन, ठीक है, खोज करता थे गुहा अभिलेख के, ठीक है। आगे देखते हैं, कह रहा बिहार से प्राप्त प्रमुख स्तंभ, ठीक है, अशोक के जो है जो बिहार से प्राप्त हुए स्तंभ उनको देखते हैं, ठीक है। तो है कुल्हुआ जो प्राप्त हुआ वैशाली से, सिंह शीर्ष है, इस पे सिंह बना हुआ है, ठीक है, अभिलेख रहित है, ठीक है, मतलब इस पे कोई अभिलेख नहीं है, इस पे कोई लिखा कुछ नहीं गया है, ठीक है, सादा है, बस सिंह बना हुआ है। कह रहा रामपुरवा, ये कहाँ से मिला है? पश्चिमी चंपारण से, ये वृषक शीर्ष है, ठीक है, वृषभ शीर्ष है, ठीक है। वर्तमान अवस्थिति जो है वो राष्ट्रपति भवन में समक्ष है, राष्ट्र राष्ट्रपति भवन के समक्ष, ये राष्ट्रपति भवन में वर्तमान समय में रखा गया है, यहाँ से उठा ले गया, उठा के मतलब राष्ट्रीय राष्ट्रपति भवन में ले जाया गया है, ठीक है। क्या है? वृषभ शीर्ष, वृषभ किसको कहते हैं? लगभग बैल को, ठीक है। आगे देखते हैं, फिर दूसरा मिला है रामपुरवा, ये भी पश्चिमी चंपारण से, ये सिंह शीर्ष है। वर्तमान अवस्थिति जो है ये भारतीय संग्रहालय कोलकाता में रखा गया है, ठीक है। ये जो इनका जो है ये स्तंभ है, ठीक है। आगे देखते हैं, लौरिया, ये है नंदनगढ़, पश्चिमी चंपारण में सिंह शीर्ष, ये वहीं पे है। उसके बाद लौरिया अरेजराज, अरे राज पूर्वी चंपारण में, ठीक है। ये सब पश्चिमी चंपारण में, ये तीनों पश्चिमी चंपारण के हैं, ठीक है। और ये वैशाली का है और ये पूर्वी चंपारण, ये भी सिंह जो है सिंह शीर्ष, मतलब सिंह बना हुआ है इस पर, लेकिन इसमें कुछ लिखा नहीं गया है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। कह रहा बिहार में स्थित जो है अशोक के अभिलेख, अभी तक हम लोग स्तंभ देख रहे थे, ठीक है, स्तंभ देखे, अब हम लोग देख रहे हैं अभिलेख, ठीक है। तो चलो देखते हैं कौन कौन सा अभिलेख है। सबसे पहले लघु अभिलेख, ये कहाँ पाया गया है? सासाराम में, ठीक है, सासाराम। सासाराम में बताना किसकी कब्र है। जो मिडीवल हिस्ट्री पढ़ते हैं इसमें एक हमारे हैं शेरशाह सूरी, इनका जो कब्र है, कब्र है वो कहाँ है? सासाराम में, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हर एग्जाम में लगभग पूछा जाता है। जो इनके स्तंभ लेख है वो कहाँ कहाँ से पाए गए हैं? वो लौरिया नंदनगढ़ से, जो पश्चिमी चंपारण से पड़ता है, ठीक है। आगे देखते हैं स्तंभ लेख। पहले हम लोग पढ़े थे स्तंभ खाली, वहाँ लिखा हुआ नहीं था, लेख रहित था, लेकिन ये लेख सहित है, ठीक है। उस दूसरा फिर लौरिया, ठीक है, अरे राज, ये पूर्वी चंपारण में है। उसके बाद रामपुरवा, ये पश्चिमी चंपारण में है। यह ये तीन जगह क्या पाए गए इनके स्तंभ लेख पाए गए हैं, मतलब एक स्तंभ बनवा के उस पर लिखा गया है कुछ, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे है मौर्यकालीन प्रांत व राजधानी, ठीक है। कह रहा है इनका जो उत्तरापथ था, ठीक है, वो तक्षशिला था, उत्तरापथ था तक्षशिला, और जो अवंती था वो उज्जैनी या महिष्मती, ठीक है। ये ये कहाँ आते थे? ये मौर्यकालीन जो है प्रांत थे, ठीक है। जो उत्तरा जो उत्तरापथ राज्य था वो जो है तक्षशिला जाना जाता है, वर्तमान तक्षशिला, और जो अवंती है वो उज्जैनी या महिष्मती, ठीक है, ये इसके अंतर्गत आते हैं। मौर्य शासनकाल के अंतर्गत जो है ये प्रांत आते थे या मगध में आते थे उस समय कह सकते हैं, ठीक है। दक्षिणापथ, ठीक है, वो स्वर स्वर्णगिरी, ठीक है, उसके प्राची जो आज का पाट पाटलिपुत्र है वो, और कलिंग जो है वो तोसली, तोसली कह सकते हैं, या फिर हम कह सकते हैं जो आज का उड़ीसा है वो। ये सब किसके अंतर्गत आते थे? मौर्यकालीन प्रांत के अंतर्गत, ठीक है। परीक्षा की दृष्टि से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको देख लेते हैं। कह रहा है चंद्रगुप्त के साथ जो है श्रवण बेलगोला जाने वाले जो जैन जो है, जैन आचार्य थे वो कौन थे? भद्रबाहु, ठीक है, भद्रबाहु। अच्छा, जैन में माना जाता है कि जब मृत्यु को प्राप्त करने वाले होते हैं तब ये जो है ये जो है संलेखना द्वारा मृत्यु को प्राप्त करना जो है बहुत अच्छा माना जाता है। संलेखना में क्या है कि बिना खाए पिए जो है ये मृत्यु को प्राप्त करते हैं। प्राचीन काल में सबसे बड़ी जो मंत्री परिषद थी वो बिंदुसार की थी। बिंदुसार की जो मंत्री परिषद था वो बहुत बड़ा था, ठीक है। आगे देखते हैं, अशोक कालीन कुछ विदेशी शासक के बारे में देख लेते हैं, ठीक है। वैसे ये इम्पोर्टेंट नहीं है, हम लोग बिहार का इतिहास पढ़ रहे हैं तो हम लोग को बिहार का जानना ज़्यादा ज़रूरी है, बाकी आप लोग देख लीजिए, कोई बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है। ये दिया है एंटियोकस, ठीक है, एंटियोकस सेकंड, ये भारतीय इनका नाम जो है ये अंतियोक नाम था, ये देश थी सीरिया, ठीक है। उसके बाद टालमी, इनके बारे में पढ़े टालमी सेकंड, ठीक है, या फिलाडेल्फस, इनका भारतीय नाम तुर्मय है और देश कौन सा है? मिस्र, ठीक है। एंटीगोनस, भारतीय नाम अंतकिनी, ये कौन सा देश था? मकदुनिया, ठीक है। उसके बाद मग, मगस, भारतीय नाम मग, देश साइरीन या सी, सिरीन, ठीक है। और अलेक्जेंडर, भारतीय नाम अलिक सुंदर, ठीक है, देश एपिरस।
ठीक है, तो ये जो है अशोक के, अशोक का जो है शासन, जैसे सपोज करो कि आज का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, तो इनके शासनकाल में अगर हम विदेशों में देखें, ठीक है, तो जैसे अगर हम लोग यूएसए में देख लेते हैं, ठीक है, या फिर जो है पाकिस्तान में देख लेते हैं, बांग्लादेश में देख लेते हैं, तो इसमें जितने भी मतलब प्रधानमंत्री रहेंगे इन्हीं के शासनकाल के अंतर्गत समकक्ष माने जाएंगे। तो सेम उसी प्रकार से अशोक के शासनकाल में था। ठीक है, तो चलो आज हम लोग इतना ही देखते हैं, बाकी कल देखते हैं। धन्यवाद।